हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का GULAB GURU computer स्मार्ट क्लास में। दोस्तों, अगर आप जो है किसी भी कंप्यूटर एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं या फिर किसी भी कॉम्पिटिटिव गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं जिसमें कंप्यूटर से क्वेश्चंस बनते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इस वीडियो के अंदर हम लोग कंप्यूटर के टॉप थर्टी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने वाले हैं, जो कहीं ना कहीं आपके एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। बस आपको जो है इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखना है और पूरे लास्ट तक का देखना है, पूरी प्रैक्टिस सेट को हल करना है मेरे साथ। अगर आपको जो है इस प्रैक्टिस सेट का पीडीएफ चाहिए तो आप जो है टेलीग्राम पर GULAB GURU सर्च करके हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जहां पर जो है आपको इसका प्रैक्टिस सेट का पूरा पीडीएफ जो है बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करिएगा और चैनल पर अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं GULAB GURU computer smart class। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि कंप्यूटर का हिंदी नाम क्या है, यानी कंप्यूटर को हिंदी में क्या कहा जाता है। तो आपके ऑप्शन यहाँ पर हैं, ए ऑप्शन है गणना करने वाला कहा जाता है, बी ऑप्शन है संगणक कहा जाता है, सी ऑप्शन है हिसाब लगाने वाला कहा जाता है, या डी ऑप्शन है परिगणक कहा जाता है। तो कंप्यूटर का हिंदी नाम जो है वो संगणक है। ऑप्शन बी के साथ आपका जो है राइट जवाब जाएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी संगणक। कंप्यूटर का हिंदी नाम क्या है? संगणक। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? क्या पाँच दिसंबर को मनाया जाता है, क्या दो दिसंबर को मनाया जाता है, कि तीन दिसंबर को मनाया, मनाया जाता है, या फिर जो है चौदह दिसंबर को मनाया जाता है? तो कंप्यूटर साक्षरता दिवस जो है दो दिसंबर को मनाया जाता है, ये आपको ध्यान देना है। इसका जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। दोस्तों, ये जो हम लोग तीस क्वेश्चन की प्रैक्टिस लगाने वाले हैं, इस तीस क्वेश्चन में से आपको कितने के आंसर पता थे आपको नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना है। यानी तीस में से आपने कितने क्वेश्चन के आंसर सही सही दिए हैं ये आपको नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना है। साथ में आप ये भी कमेंट करिए कि आप जो है किस ज़िला के रहने वाले हैं, किस प्रदेश के रहने वाले हैं, ताकि मुझे भी पता चले कि किस किस प्रदेश के लोग मेरी वीडियोस को देखते हैं। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से इनपुट इकाई है, यानी इस क्वेश्चन का कहना है कि इनपुट डिवाइस इसमें से आपको बताना है कि कौन है। क्या माउस इनपुट इकाई है, कि कीबोर्ड है, कि स्कैनर है, या फिर इस ये सभी है। तो इसका जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा, क्योंकि माउस भी एक इनपुट इकाई है, कीबोर्ड भी एक इनपुट इकाई है और स्कैनर भी एक इनपुट इकाई है, इसलिए जो है इसका राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा।
बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि एक गीगाबाइट में जो है कितने बाइट के बराबर होता है, यानी एक जीबी कितने बाइट के बराबर होता है, ये आपको बताना है। क्या एक हज़ार चौबीस के बी बराबर एक जी बी होता है, कि एक हज़ार चौबीस एम बी बराबर एक जी बी होता है, कि एक हज़ार चौबीस टी बी बराबर एक जी बी होता है, या फिर डी ऑप्शन कह रहा है कि एक हज़ार चौबीस जी बी बराबर ही जी बी होता है। इसका जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा, एक हज़ार चौबीस एम बी बराबर एक जी बी होता है। ठीक है, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कंप्यूटर में प्रयुक्त आईसी चिप बनते हैं, यानी कि कंप्यूटर में जो आईसी चिप का उपयोग किया जाता है वह किससे बने होते हैं? क्या लोहे से बने होते हैं, या फिर आयरन से बने होते हैं, या फिर सिलिकॉन से, या सिल्वर से? इन चारों ऑप्शन में से जो आपका सही ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा। कंप्यूटर में जो आईसी चिप बनते हैं वो सिलिकॉन से बने होते हैं। ठीक है, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि एचटीटीपी का पूर्ण रूप है, यानी एचटीटीपी का फुल फॉर्म आपको बताना है। क्या ऑप्शन ए है एचटीटीपी का फुल फॉर्म, क्या ऑप्शन बी है, क्या ऑप्शन सी है, या ऑप्शन डी है? इन चारों ऑप्शन को आप ध्यान से देख लीजिए, इसी में से आपको एक राइट जवाब देना है। तो इसका जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, यानी एचटीटीपी का पूर्ण रूप यानी फुल फॉर्म जो है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल है। नेक्स्ट वन क्वेश्चन की बात करें तो सीपीयू के एएलयू में होते हैं, यानी सीपीयू के एएलयू में क्या होते हैं? क्या तार होता है, कि रैम स्पेस होता है, कि रजिस्टर होते हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं? तो सीपीयू के एएलयू में जो है रजिस्टर होते हैं। इसका जो राइट जवाब जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है कि लिनक्स क्या है। लिनक्स आपको बताना है कि लिनक्स आखिर है क्या। क्या लिनक्स एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, कि वर्ड प्रोसेसर है, कि सिस्टम सॉफ्टवेयर है, या फिर इनमें से कोई नहीं है? तो लिनक्स एक जो है सिस्टम सॉफ्टवेयर है जो कि बहुत समय पहले बहुत ही ज़्यादा प्रचलित था। अभी के टाइम में जो है विंडोज़ प्रचलित हो चुका है। तो लिनक्स क्या है? एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है। इसका जो राइट जवाब जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है इनमें से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। याद आपको यह रखना है कि नहीं पूछा है कि इनमें से आपको ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है उसको बताना है। क्या विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, कि डॉस ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, कि एम यू एस ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, कि लिनक्स? तो मैं आपको बता दूं कि इनमें से जो है विंडोज़ भी ऑपरेटिंग सिस्टम है, डॉस भी है और लिनक्स भी है, जबकि एम यू एस कोई ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। तो इसका जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि विंडोज़ के साथ आर बटन से क्या होता है, यानी विंडोज़ बटन दबाने के बाद आर बटन आप दबाओगे तो कंप्यूटर में क्या होता है। क्या फाइल को रीनेम करते हैं हम लोग? नहीं। क्या ओपन फोल्डर होता है? तो बिल्कुल भी नहीं। क्या ओपन रन कमांड होता है? तो बिल्कुल। आपका जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ ही जाएगा, यानी विंडोज़ के साथ आर बटन दबाने से रन कमांड ओपन होता है, जिसमें हम किसी भी एप्लीकेशन का नाम लिख करके डायरेक्ट सर्च करके कमांड देते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि किस जनरेशन के कंप्यूटर में आईसी यानी इंटीग्रेटेड सर्किट का प्रयोग किया गया था। क्या फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर में आईसी का प्रयोग किया गया था, कि सेकंड में, कि थर्ड में, कि फोर्थ में? इस क्वेश्चन का जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा, थर्ड जनरेशन। कंप्यूटर में आईसी यानी इंटीग्रेटेड सर्किट का प्रयोग थर्ड जनरेशन के कंप्यूटर में हुआ था। इसका जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि माउस का आविष्कार किसने किया? क्या चार्ल्स बेबेज ने किया, कि डगलस एंजलबर्ट ने किया, कि हावर्ड गार्डनर ने किया, या इनमें से किसी ने नहीं किया? इस क्वेश्चन का जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। डगलस एंजलबर्ट ने जो है माउस का आविष्कार किया था, जबकि चार्ल्स बेबेज ने जो है कंप्यूटर का आविष्कार किया था। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कंप्यूटर में माउस का इस्तेमाल किया जाता है, किस काम के लिए किया जाता है? क्या ड्रैगिंग करने के लिए किया जाता है, कि सेलेक्टिंग ऑप्शन यानी किसी भी चीज़ को सेलेक्ट करने के लिए किया जाता है, कि क्रिएटिंग लाइन यानी लाइन को क्रिएट करने के लिए किया जाता है, या फिर इनमें से सभी। तो इसका जो राइट जवाब होगा वो आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। तो माउस का इस्तेमाल जो है तीनों कामों के लिए किया जाता है, इसके लिए भी, इसके लिए भी और इसके लिए भी। तो इसका जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा, ये सभी। कंप्यूटर में माउस का इस्तेमाल ड्रैगिंग के लिए, सेलेक्टिंग के लिए, क्रिएटिंग के लिए, तीनों कामों के लिए किया जाता है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है कि कीबोर्ड का आविष्कार किसने किया था, यानी कीबोर्ड का आविष्कारक कौन है? डेनिस रिचे हैं या डगलस एंजलबर्ट हैं या फिर क्रिस्टोफर लेथम सोल्से हैं या फिर चार्ल्स बेबेज है। इसमें से जो है आपको राइट जवाब देना है। तो कीबोर्ड का आविष्कार जो है क्रिस्टोफर लैथम शोल्स ने किया था। तो इस क्वेश्चन का जो राइट जवाब जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा, क्रिस्टोफर लैथम शोल्स। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से सबसे लोकप्रिय यानी पॉपुलर कीबोर्ड कौन सा है? क्या क्वेटी कीबोर्ड है या मल्टीमीडिया या फिर जो है मैकेनिकल कीबोर्ड या फिर यूएसबी कीबोर्ड? तो निम्नलिखित में से आपको बताना है, यानी इन्हीं चारों में से आपको बताना है कि सबसे लोकप्रिय यानी पॉपुलर कीबोर्ड कौन सा है।
तो इन चारों में से जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा, क्वेर्टी कीबोर्ड सबसे लोकप्रिय यानी पॉपुलर कीबोर्ड है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन जो है पूछ रहा है कि एडवेक का पूर्ण रूप क्या है, यानी एडवेक का फुल फॉर्म आपको बताना है। ऑप्शन नंबर ए है या ऑप्शन नंबर बी है या ऑप्शन नंबर सी है या ऑप्शन नंबर डी है। तो मैं आपको बता दूं इसका जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा, electronic discrete variable automatic computer, यही इसका जो है एडवेक का पूर्ण रूप यानी फुल फॉर्म है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कंप्यूटर में काम करने के लिए सबसे ज़रूरी है। इसमें से आपको बताना है कि कंप्यूटर में काम करने के लिए सबसे ज़रूरी बताइए क्या है। क्या प्रिंटर सबसे ज़रूरी है या कंपाइलर सबसे ज़रूरी है या फिर जो है सिस्टम, ऑपरेटिंग सिस्टम सबसे ज़रूरी है या फिर ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो कंप्यूटर में काम करने के लिए इनमें से सबसे ज़रूरी है operating system, option number C होगा इस क्वेश्चन का राइट जवाब, यानी कि कंप्यूटर में काम करने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम सबसे ज़रूरी है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है कि कंप्यूटर के वो भाग जिन्हें हम छू सकते हैं उन्हें क्या कहेंगे, सॉफ्टवेयर कहेंगे या फिर हार्डवेयर कहेंगे या दोनों कहेंगे या इनमें से कोई नहीं। तो कंप्यूटर के वो भाग जिन्हें हम लोग छू सकते हैं उसे जो है हार्डवेयर कहा जाता है, कहा जाता है, यानी जिन्हें हम लोग टच कर सकते हैं वो हार्डवेयर होते हैं। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से कौन इनपुट डिवाइस नहीं है। क्या मॉनिटर इनपुट डिवाइस नहीं है, कीबोर्ड नहीं है या फिर स्कैनर नहीं है या फिर माउस नहीं है। तो माउस भी एक इनपुट डिवाइस है, स्कैनर भी एक इनपुट डिवाइस है, कीबोर्ड भी एक इनपुट डिवाइस है और यहाँ पर पूछा गया है कि इनपुट डिवाइस नहीं है, यानी इसका जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। मॉनिटर ही एक ऐसा इसमें से ऑप्शन है जो कि इनपुट डिवाइस नहीं है, मॉनिटर आउटपुट डिवाइस है। ठीक है, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है कि सीपीयू कंट्रोल करता है। सीपीयू किसको कंट्रोल करता है? क्या इनपुट को कंट्रोल करता है, क्या आउटपुट को कंट्रोल करता है या कंट्रोल मेमोरी को कंट्रोल करता है या फिर जो है इनपुट आउटपुट और प्रोसेसिंग सभी को कंट्रोल करता है। तो मैं आपको बता दूं इसका जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। सीपीयू जो है इनपुट आउटपुट और प्रोसेसिंग सभी को जो है कंट्रोल करता है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है कि सीपीयू का पूरा नाम क्या है। आप में से 90% लोग ऐसे होंगे जिनको जो है इस क्वेश्चन का आंसर आ रहा होगा। तो बताइए सीपीयू का पूरा नाम क्या है, यानी सीपीयू का फुल फॉर्म आपको बताना है। क्या कंप्यूटर प्रोसेसिंग यूनिट है, ऑप्शन नंबर ए यही कह रहा है।
ऑप्शन नंबर बी कह रहा है कि सेंट्रल प्रोटेक्शन यूनिट है, या फिर ऑप्शन नंबर सी कह रहा है कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है, ऑप्शन नंबर डी कह रहा है कि इनमें से कोई नहीं। तो सीपीयू का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। कहाँ पर ये ऑप्शन है? ऑप्शन नंबर सी आपका जो है राइट जवाब होगा। सीपीयू का पूरा नाम सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है, किसी भी कंप्यूटर का दिमाग होता है, यानी कोई भी कंप्यूटर हो उसका दिमाग क्या होता है? क्या मेमोरी दिमाग होता है उसका, कि सीपीयू होता है, कि कंट्रोल यूनिट होता है, या एएलयू होता है? इन चारों ऑप्शन में से जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर बी। सीपीयू जो है कंप्यूटर का दिमाग होता है, चाहे वो कोई भी कंप्यूटर हो उसमें सीपीयू जो है कंप्यूटर का दिमाग होता है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि माइक्रो प्रोसेसर को किस पीढ़ी यानी किस जनरेशन में लाया गया था। माइक्रो प्रोसेसर की बात की जा रही है और आपको नीचे जनरेशन भी बताया गया है। ऑप्शन नंबर ए है सेकंड जनरेशन, बी है फर्स्ट, सी है थर्ड और फोर डी है फोर्थ जनरेशन। ठीक है, तो माइक्रो प्रोसेसर को जो है फोर्थ जनरेशन में लाया गया था, यानी चौथी पीढ़ी में। तो चौथी पीढ़ी ऑप्शन नंबर डी में है, तो इसका जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा, फोर्थ जनरेशन। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सी मेमोरी को रीड और राइट मेमोरी भी कहा जाता है? क्या रोम को कहा जाता है, या रैम को कहा जाता है, या डीवीडी को कहा जाता है, या हार्ड डिस्क को कहा जाता है? तो रीड और राइट मेमोरी जो है रैम को कहा जाता है। इस क्वेश्चन का जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि मुख्य मेमोरी को और किस नाम से जाना जाता है, यानी जो मेन मेमोरी होती है, मुख्य मेमोरी को इंग्लिश में मेन मेमोरी भी कहा जाता है। उसी की बात की जा रही है कि जो मेन मेमोरी है उसको अन्य किस नाम से जाना जाता है। क्या प्राइमरी मेमोरी के नाम से जाना जाता है, या हार्ड डिस्क के नाम से, या सेकेंडरी मेमोरी के नाम से, या एक्सटर्नल मेमोरी के नाम से। तो मुख्य मुख्य मेमोरी को जो है प्राइमरी मेमोरी के नाम से भी जाना जाता है। इस क्वेश्चन का जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। मुख्य मेमोरी यानी मेन मेमोरी को प्राइमरी मेमोरी ही कहा जाता है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि मुख्य मेमोरी के कौन से दो प्रकार हैं, यानी जो अभी हमने मुख्य मेमोरी को तो आपको ये पता है कि प्राइमरी मेमोरी कहा जाता है, उसी के कितने प्रकार हैं ये पूछा गया है और वो कौन-कौन से हैं। क्या सीडी एंड डीवीडी है, क्या रैम और रोम है, क्या प्राइमरी एंड सेकेंडरी है, या, या फिर ये सभी हैं। ठीक है, तो प्राइमरी मेमोरी को ही मुख्य मेमोरी कहा जाता है, इसलिए जो है सी ऑप्शन तो बिल्कुल भी नहीं होगा।
इसका जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। रैम और रोम जो है मुख्य मेमोरी के दो प्रकार हैं। ठीक है, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि रैम को कहा जाता है, रैम जो होती है मेमोरी उसको क्या कहा जाता है? क्या उसको वैलेटाइल मेमोरी कहा जाता है या फिर नॉन वैलेटाइल मेमोरी कहा जाता है या फिर कैश मेमोरी या फिर ये सभी कहा जाता है? तो रैम मेमोरी को जो है वॉलेटाइल मेमोरी कहा जाता है। वॉलेटाइल मेमोरी वो मेमोरी होती है जिसमें आप कुछ भी जो है परिवर्तन कर सकते हैं, उसको रीड और राइट दोनों कर सकते हैं। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है कि रोम को कहा जाता है, रोम को क्या कहा जाता है? वॉलेटाइल मेमोरी कहा जाता है, नॉन वॉलेटाइल मेमोरी कहा जाता है, कैश मेमोरी या ये सभी। ऑप्शन हमारे पिछले वाले ही हैं, लेकिन रोम को यहाँ पर बताना है। वहाँ पर बात थी रैम की और यहाँ पर बात है रोम की। तो रैम में हमने क्या आंसर लगाया था? वॉलेटाइल मेमोरी, और इसका जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। रोम को जो है नॉन वॉलेटाइल मेमोरी कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट जवाब होगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की कि एक सीडी में कितने डेटा को जमा किया जा सकता है, यानी कितने डेटा को स्टोर करके हम लोग रख सकते हैं। जो सीडी आती थी ना, अभी भी आती है लेकिन उतनी नहीं आती जितनी पहले आती थी। ये जो सीडी होती है इसमें कितने एमबी के डेटा को हम लोग स्टोर करके रख सकते हैं? क्या 500 एमबी तक, 600 एमबी तक या 700 एमबी तक या फिर सिर्फ 400 एमबी तक डेटा इसमें स्टोर किया जाता है? तो मैं आपको बता दूं जो सीडी आती है उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ आप 700 एमबी डेटा को स्टोर करके रख सकते हो। इस क्वेश्चन का जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा कि एक सीडी में 700 एमबी डेटा जमा किया जा सकता है, यानी स्टोर किया जा सकता है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की और इस प्रैक्टिस सेट के सबसे लास्ट क्वेश्चन की। लास्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि सीडी रोम क्या है? एक मेमोरी रजिस्टर है या सेकेंडरी मेमोरी है या फिर जो है सेमी मेमोरी है या फिर ये सभी है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं सी डी रोम का जो फुल फॉर्म है compact disk read only memory है, और इस क्वेश्चन का जो राइट जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। सी डी रोम जो है एक सेकेंडरी मेमोरी है। सेकेंडरी मेमोरी का मतलब कि जो भी हम लोग कंप्यूटर में बाहर से मेमोरी लगाते हैं वो सभी मेमोरी जो है सेकेंडरी मेमोरी कहलाती हैं। यहाँ से हमने जो है कंप्यूटर के 30 क्वेश्चन की प्रैक्टिस सेट कंप्लीट कर लिया है। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल को ज़रूर से ज्वाइन करिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। और आप चाहो तो और भी ज्ञान हमारी वेबसाइट से भी ले सकते हो W W dot Gulab Guru dot com से। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।